आज की साकार मुरली 23 सितंबर 2020 मीठे मीठे बाबा के महावाक्य हैं। मीठे बच्चे, तुम्हें यही चिंता रहे कि हम कैसे सबको सुख धाम का रास्ता बताएं। तुमको यही चिंता रहे कि हम कैसे सबको सुख धाम का रास्ता बताएं। सबको पता पड़े कि यही पुरुषोत्तम बनने का संगम युग है। यही पुरुषोत्तम बनने का संगम युग है। प्रश्न, तुम बच्चे आपस में एक दो को कौन सी मुबारक देते हो? मनुष्य मुबारक कब देते हैं? मनुष्य मुबारक तब देते जब कोई जन्मता है, विजयी बनता है या शादी करता है या कोई बड़ा दिन होता है। परंतु परंतु वे कोई सच्ची मुबारक नहीं। तुम बच्चे एक दो को बाप का बनने की मुबारक देते हो। तुम कहते हो हम कितने खुश नसीब हैं जो सबको दुखों से छूट सुख धाम में जाते हैं, सब दुखों से छूट सुख धाम में जाते हैं। तुम्हें दिल ही दिल में खुशी होती है। ओम शांति। बेहद का बाप बैठ बेहद के बच्चों को समझाते हैं। अब प्रश्न उठता है कि बेहद का बाप कौन? ये तो जानते हो कि सबका बाप एक है, जिसको परम पिता कहा जाता है। लौकिक बाप को परम पिता नहीं कहा जाता। परम पिता तो एक ही है, उनको सब बच्चे भूल गए हैं। इसलिए परम पिता परमात्मा जो दुख हरता सुख करता है, उसे तुम बच्चे जानते हो।
कि बाप हमारे दुख कैसे हर रहे हैं, फिर सुख शांति में चले जाएंगे। सब तो सुख में नहीं जाएंगे, कुछ सुख में कुछ शांति में चले जाएंगे। कोई सतयुग में पाठ बजाते, कोई त्रेता में, कोई द्वापर में। तुम सतयुग में रहते हो तो बाकी सब मुक्ति धाम में उनको कहेंगे ईश्वर का घर। तुम सतयुग में रहते हो तो बाकी सब कहाँ रहते हैं? मुक्ति धाम में। तो उनको क्या कहेंगे? ईश्वर का घर। मुसलमान लोग जब नमाज पढ़ते हैं तो सब मिल कर के खुदा ताला की बंदगी करते हैं, खुदा ताला की बंदगी करते हैं। इसलिए क्या बहिश्त के लिए या अल्लाह के पास जाने के लिए? किस लिए करते हैं? अल्लाह के घर को बहिश्त नहीं कहेंगे, वहां तो आत्माएं शांति में रहती हैं, वहां तो आत्माएं शांति में रहती हैं, शरीर नहीं रहते। ये जानते होंगे अल्लाह के पास शरीर से नहीं, परंतु हम आत्माएं जाएंगी। अब सिर्फ अल्लाह को याद करने से तो कोई पवित्र नहीं बन जाएंगे। अल्लाह को तो जानते ही नहीं। अब ये मनुष्यों को कैसे राय दें कि बाप सुख शांति का वर्षा दे रहे हैं। विश्व में शांति कैसे होती है? विश्व में शांति कब थी? ये किसी को समझाएं, ये किसी को कैसे समझाएं? सर्विसेबल बच्चे जो हैं नंबरवार पुरुषार्थ अनुसार उनको ये चिंतन रहता है। क्या चिंतन रहता है? तुम ब्रह्मा मुख वंशावली ब्राह्मणों को ही बाप ने अपना परिचय दिया। सारी दुनिया के बाकी सब शांति था। बाबा ने तुम सबको परिचय दिया। क्या परिचय दिया? कि तुम सब मुझे याद करो, अपने आप को आत्मा समझकर याद करो तो खुदा के घर चले जाएंगे। गोल्डन एज या बहिश्त में सब तो जाएंगे, सब तो जाएंगे नहीं, ठीक है कि नहीं? सब घर तो नहीं जाएंगे ना। वहां तो होता ही एक धर्म है, वहां तो होता ही एक धर्म है, बाकी सब शांति धाम में है। इसमें कोई नाराज होने की बात ही नहीं। मनुष्य शांति मांगते मांगते हैं, वे मिलती ही है अल्लाह या गॉड फादर के घर में। कहाँ मिलती है? अल्लाह या गॉड फादर के घर में। आत्माएं सब आती हैं शांति धाम से, वहां फिर तब जाएंगे जब नाटक पूरा होगा। बाप आते भी हैं पतित दुनिया से सबको ले जाने के लिए, सबको ले जाने के लिए। अभी तुम बच्चों की बुद्धि में है, हम शांति धाम में जाते हैं, फिर सुख धाम में आएंगे। पहले जाएंगे शांति धाम, फिर सुख धाम में आएंगे। ये है पुरुषोत्तम संगम युग। पुरुषोत्तम अर्थात उत्तम से उत्तम पुरुष। जब आत्मा पवित्र ना बने तब उत्तम पुरुष बन नहीं सकते। जब तक आत्मा पवित्र ना बने तब तक उत्तम पुरुष बन नहीं सकते। अब बाप तुमको कहते हैं मुझे याद करो। इस समय सभी मनुष्यों के करेक्टर बिगड़े हुए हैं। नई दुनिया में तो करेक्टर बहुत फर्स्ट क्लास होते हैं, भारतवासी ही ऊंच करेक्टर वाले बनते हैं। उन ऊंच करेक्टर वालों को कम करेक्टर वाले माथा टेकते। कम करेक्टर वाले क्या करते हैं? माथा टेकते हैं।
उनके करेक्टर्स वर्णन करते हैं, ये तुम बच्चे ही समझते हो, ये तुम बच्चे ही समझते हो। अब औरों को समझाए कैसे, औरों को समझाएं कैसे, कौन सी सहज युक्ति रचे? ये है आत्माओं का तीसरा नेत्र खोलना। ज्ञान देना माना आत्माओं का तीसरा नेत्र खोलना। बाबा की आत्मा में ज्ञान है। मनुष्य कहते हैं मेरे में ज्ञान है, ये देह अभिमान है, इसमें तो आत्म अभिमानी बनना है। संन्यासी लोगों के पास शास्त्रों का ज्ञान है, बाप का ज्ञान तो जब बाप आकर देवे, युक्ति से समझाना है। वो लोग कृष्ण को भगवान समझ लेते हैं, भगवान को जानते ही नहीं। कृष्ण को भगवान समझ लेते हैं, परंतु कितनी वंडरफुल बात है कि भगवान को जानते ही नहीं। समझते हैं मनुष्य भगवान हो नहीं सकता, निराकार भगवान ही रचता है। निराकार भगवान सारी सृष्टि का रचता है। रचने का मतलब क्या होता है, यहाँ समझ लेते हैं कि उसने बनाया होगा। परमात्मा कहते बच्चे मैं रचना करने की विधि बताता हूँ, रचता नहीं हूँ। मैं इसलिए रचता कहलाता हूँ क्योंकि मैंने रचने की विधि तो बताई ना, परंतु वो कैसे रचता है, उनका नाम रूप देश काल क्या है, कह देते नाम रूप से न्यारा है, ना उसका नाम है ना उसका रूप है, नाम रूप से न्यारा है। जबकि कहना क्या चाहिए, उसका नाम रूप न्यारा है, उसका नाम भी है परंतु हमारी तरह नहीं है, उसका रूप भी है परंतु हमारी तरह नहीं है। इतनी भी समझ नहीं कि नाम रूप से न्यारी वस्तु हो कैसे सकती है, जिसका नाम भी नहीं जिसका रूप भी नहीं, वो हो कैसे सकती है? इम्पॉसिबल है। अगर कहते हैं पत्थर ठिक्कर कच्छ मच्छ सब में है, तो वो नाम रूप हो जाता है ना। जिसमें भी है तो वो नाम रूप तो हो गया ना। बच्चों को दिन रात बहुत चिंतन चलना चाहिए कि मनुष्यों को हम कैसे समझाएं। ये मनुष्य से देवता बनने का पुरुषोत्तम संगम युग है। मनुष्य देवताओं को नमन करते हैं, मनुष्य मनुष्य को नमन नहीं करते। मनुष्यों को भगवान या देवताओं को नमन करना होता है। मुसलमान लोग भी बंदगी करते हैं, अल्लाह को याद करते हैं। तुम जानते हो वो लोग अल्लाह के पास पहुंच तो नहीं सकेंगे, वो लोग अल्लाह के पास पहुंच तो नहीं सकेंगे। मुख्य बात है अल्लाह के पास कैसे पहुंचे, फिर अल्लाह कैसे नई सृष्टि रचते हैं, ये सब बातें कैसे समझाई। इसके लिए बच्चों को विचार सागर मंथन करना पड़े। बाप को तो विचार सागर मंथन नहीं करना है। बाप विचार सागर मंथन करने की युक्ति बच्चों को सिखलाते हैं। इस समय सब आयरन एज में तमो प्रधान हैं। जरूर कोई समय गोल्डन एज भी होगी। गोल्डन एज को प्योर कहा जाता है। प्योरिटी और इम्प्योरिटी, पवित्रता और अपवित्रता। सोने में खाद डाली जाती है ना, आत्मा भी पहले प्योर सतो प्रधान है, फिर उसमें खाद पड़ती है। जब तमो प्रधान बन जाती है तब बाप को आना है। बाप ही आकर सतो प्रधान सुख धाम बनाते हैं। एक सुई नहीं रखते, बनाते हैं। याद रखना, सुई नहीं रखेंगे, सिर्फ रास्ता बताते हैं। बाबा कहते जिनको स्वर्ग में जाना है वो पुरुषार्थ करेंगे, वो पुरुषार्थ करेंगे। सुख धाम में सिर्फ भारतवासी ही होते हैं, बाकी सब शांति धाम में जाते हैं। बाकी सब कहाँ जाते हैं? शांति धाम में जाते हैं।
शांति धाम में सब प्योर रहते हैं। शांति धाम में क्या होता है? सब प्योर रहते हैं। फिर यहाँ आकर आहिस्ते आहिस्ते इम्प्योर बनते हैं। आहिस्ते आहिस्ते क्या बन जाते हैं? इम्प्योर बनते हैं। हर एक मनुष्य सतो रजो तमो जरूर बनते हैं। अब उन्हों को कैसे बताएं कि तुम सब अल्लाह के घर पहुंच सकते हो, दे के सब संबंध छोड़ अपने को आत्मा समझो। भगवानों वाच तो है ही, मेरे को याद करने से ये जो पांच भूत हैं वो निकल जाएंगे। तुम बच्चों को दिन रात ये चिंता रहनी चाहिए। बाप को भी चिंता हुई तब तो ख्याल आया कि जाऊं जाऊं, जाकर सबको सुखी बनाऊं, साथ में बच्चों को भी मददगार बनना है। अकेले बाप क्या करेंगे? तो ये विचार सागर मंथन करो, क्या ऐसा उपाय निकालें जो मनुष्य झट समझ जाएं कि ये पुरुषोत्तम संगम युग है, इस समय ही मनुष्य पुरुषोत्तम बन सकते हैं। पहले ऊंच होते हैं, फिर नीचे गिरते हैं। पहले तो नहीं गिरेंगे, पहले तो नहीं गिरेंगे ना। आने से ही तो तमो प्रधान नहीं होंगे। हर चीज पहले सतो प्रधान, फिर रजो तमो होती है। बच्चे इतनी प्रदर्शनियां आदि करते हैं, फिर भी मनुष्य कुछ समझते नहीं, फिर भी मनुष्य कुछ समझते नहीं, तो और क्या उपाय करें, और क्या उपाय करें? भिन्न भिन्न उपाय तो करने पड़ते हैं। उसके लिए टाइम भी मिला हुआ है। फट से तो कोई संपूर्ण नहीं बन सकते, फट से तो कोई संपूर्ण नहीं बन सकते।
हम भी तमो प्रधान बने हैं, फिर सतो प्रधान बनने में टाइम लगता है। वे तो जड़, वे तो है जड़, फिर ये है चैतन्य। तो हम कैसे समझाएं? मुसलमानों के मौलवी को समझाएं कि तुम ये नमाज क्यों पढ़ते हैं, किसके याद में पढ़ते हो? ये विचार सागर मंथन करना है। बड़े दिनों पर प्रेसिडेंट आदि भी मस्जिद में जाते हैं, बड़ों से मिलते हैं, बड़ों से मिलते हैं। सब मस्जिदों की फिर एक बड़ी मस्जिद होती है, वहां जाते हैं ईद मुबारक देने, ईद मुबारक देने। अब मुबारक तो ये है जब हम सब दुखों से छूट सुख धाम में जाएं, तब कहा जाए मुबारक हो। मुबारक तो तभी देना जब दुखों से छूट सुख धाम में जाएं। दुख में वैसे के वैसे हैं, किस बात की ईद मुबारक, किस बात की दिवाली मुबारक। हम खुशखबरी सुनाते हैं, कोई विन करते हैं तो भी मुबारक देते हैं, कोई शादी करते हैं तो भी मुबारक देते हैं। सदैव सुखी रहो। अब तुमको तो बाप ने समझाया है, हम एक दो को मुबारक कैसे दें। इस समय हम बेहद के बाप से मुक्ति, जीवन मुक्ति का वर्षा ले रहे हैं। तुमको तो मुबारक मिल सकती है, बाप समझते हैं तुमको मुबारक हो। तुम 21 जन्मों के लिए पदमपति बन रहे हो। अब सब मनुष्य कैसे बाप से वर्षा ले रहे हैं, बाप से वर्षा ले रहे हैं। सबको मुबारक दें। तुमको अभी पता पड़ा है, परंतु तुमको लोग मुबारक नहीं दे सकते। तुम जानते हो मुबारक तो मुबारक देवें तो खुद भी जरूर मुबारक पाने लायक बने। जब खुद मुबारक पाने लायक ना बने तो मुबारक कैसे देवें।
तुम तो गुप्त हो ना, एक दो को मुबारक दे सकते हो, मुबारक हो, हम बेहद के बाप के बच्चे बने हैं। तुम कितने खुश नसीब हो। कोई लॉटरी मिलती है या बच्चा जन्मता है तो कहते हैं मुबारक हो। बच्चे पास होते हैं तो भी मुबारक देते हैं। तुमको दिल ही दिल में खुशी होती है, अपने को मुबारक देते हो, हमको बाप मिला जिससे हम वर्षा ले रहे हैं। बाप समझाते हैं, तुम आत्माएं जो दुर्गति को पाई हुई हो वे अब सदगति को पाती हो। मुबारक तो एक ही सबको मिलती है, पिछाड़ी में सबको मालूम पड़ेगा। जो ऊंचते ऊंच बनेंगे उनको नीचे वाले कहेंगे मुबारक हो, मुबारक हो, आप सूर्यवंशी कुल के महाराजा महारानी बनते हो। नीच कुल वाले मुबारक उनको देंगे जो विजय माला के दानी बनते हैं। जो पास होंगे उनको मुबारक मिलेगी, उनकी ही पूजा होती है। आत्मा को भी मुबारक हो। जो ऊंच पद पाती है फिर भक्ति मार्ग में उनकी ही पूजा होती है। मनुष्यों को पता नहीं है, मनुष्यों को तो पता नहीं है कि क्यों पूजा करते हैं। तो बच्चों को यही चिंता रहती है कि कैसे समझाएं, कैसे समझाएं। हम पवित्र बने हैं, दूसरों को कैसे पवित्र बनाएं। दुनिया तो बहुत बड़ी है ना, क्या किया जाए जो घर घर में पैगाम पहुंचे। पर्चे गिराने से सबको तो मिलते नहीं, ऊपर से पर्चे गिराते सबको तो मिलते नहीं। ये तो एक एक को हाथ में पैगाम चाहिए, क्योंकि उनको बिल्कुल पता नहीं कि बाप के पास कैसे पहुंचे। कह देते हैं सब रास्ते परमात्मा से मिलने के हैं, परंतु बाप कहते हैं ये भक्ति दान पुण्य तो जन्म जन्मांतर करते आए हो, परंतु रास्ता मिला कहाँ। कह देते हैं ये सब अनादि चलता आया है, परंतु कब से शुरू हुआ अनादि का अर्थ नहीं समझते। तुम्हारे में भी नंबरवार पुरुषार्थ अनुसार समझते हैं। ज्ञान की प्रारब्ध 21 जन्म, वो है सुख, फिर है दुख। तुम बच्चों को हिसाब समझाया जाता है किसने बहुत भक्ति की है। ये सभी रोजगार रेजगारी बातें एक एक को तो नहीं समझा सकते। क्या करें? कोई अखबार में डाले, टाइम तो लगेगा, सबको पैगाम इतना जल्दी तो मिल ना सके। सब पुरुषार्थ करने लग पड़े हैं, पड़े तो फिर स्वर्ग में आ जाए, ये हो ही नहीं सकता। ये सारे ही पुरुषार्थ करने लग पड़े हैं, सारे ही स्वर्ग में आ जाएं, ये हो नहीं सकता। अब तुम पुरुषार्थ करते हो स्वर्ग के लिए, अब हमारा, हमारे जो धर्म वाले हैं उनको कैसे निकालें, कैसे पता पड़े कौन ट्रांसफर हुए हैं। हिंदू धर्म वाले असल में देवी देवता धर्म के हैं, ये भी कोई नहीं जानते। पक्के हिंदू होंगे तो अपने आदि सनातन देवी देवता धर्म को मानेंगे। इस समय सब तो पतित हैं, बुलाते हैं पतित पावन आओ। निराकार को ही याद करते हैं कि हमको आकर पावन दुनिया में ले चलो। इन्होंने इतना बड़ा राज्य कैसे लिया? भारत में इस समय तो कोई राजा ही हो नहीं सकती जिसमें जीत कर राज्य लिया हो। वे लड़ाई लड़ाई करके राजाई तो पाते ही नहीं। मनुष्य से देवता कैसे बनाया जाता है कोई को पता नहीं, कोई को पता नहीं। तुमको भी अब बाप से पता पड़ा है, औरों को कैसे बताएं जो मुक्ति जीवन मुक्ति को पाएं। पुरुषार्थ कराने वाला चाहिए ना। अपने को जानकर अल्लाह को याद करें। बोलो तुम ईद की मुब-, ईद की मुबारक किसको कहते हो? तुम अल्लाह के पास जा रहे हो, पक्का निश्चय है जिसके लिए तुमको इतनी खुशी रहती है, ये तो वर्षों से तुम करते आए हो, वर्षों से करते आए हो। कभी खुदा के पास जाएंगे या नहीं?
मूछ पड़ेंगे। बरोबर हम जो पढ़ते रहते, पढ़ पढ़ पढ़ते करते हैं, क्या करने के लिए? ऊंच ते ऊंच एक अल्लाह ही है। बोलो, अल्लाह के बच्चे तुम भी आत्मा हो। आत्मा चाहती है हम अल्लाह के पास जाएं। आत्मा जो पहले पवित्र थी अभी पतित बनी है। अभी इनको बहिष्त तो नहीं कहेंगे। सब आत्माएं पतित हैं, पावन कैसे बने जो अल्लाह के घर जाएं। वहां विकारी आत्माएं होती नहीं, वाइसलेस होनी चाहिए। आत्मा कोई फट से तो सतो प्रधान नहीं बनती। ये सब विचार सागर मंथन किया जाता है। बाबा का विचार सागर मंथन चलता है तब तो समझाते हैं ना। बाबा का, ब्रह्मा बाबा का, शिव बाबा का नहीं, ब्रह्मा बाबा का विचार सागर मंथन चलता है तब तो समझाते हैं ना। युक्तियां निकालनी चाहिए, किसको कैसे समझाएं, किसको कैसे समझाएं। अच्छा, मीठे मीठे सिक्की लदे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की हम रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को नमस्ते, नमस्ते, नमस्ते। धारणा के लिए मुख्य सार, जैसे बाप को ख्याल आया कि मैं जाकर बच्चों को दुख से छुड़ाऊं, सुखी बनाऊं, ऐसे बाप का मददगार बनना है। घर घर में पैगाम पहुंचाने की युक्तियां रचनी हैं। सर्व की मुबारकें प्राप्त करने के लिए विजय माला का दाना बनने का पुरुषार्थ करना है। पूज्य बनना है। वरदान, नम्रता और अथॉरिटी के बैलेंस द्वारा बाप को प्रत्यक्ष करने वाले विशेष सेवाधारी भव। जहां बैलेंस होता है वहां कमाल दिखाई देती है। जब आप नम्रता और सत्यता की अथॉरिटी के बैलेंस से किसी को भी बाप का परिचय देंगे तो कमाल दिखाई देगी। इसी रूप से बाप को प्रत्यक्ष करना है। आपके बोल स्पष्ट हों, उसमें स्नेह भी हो, नम्रता और मधुरता भी हो।
तो महानता और सत्य भी हो। जब प्रत्यक्षता होगी, बोलते हुए बीच बीच में अनुभव कराते जाओ, जिससे लगन में मगन मूर्त अनुभव हो। ऐसे स्वरूप से सेवा करने वाले ही विशेष सेवा करने वाले ही विशेष सेवाधारी हैं। स्लोगन है, समय पर कोई भी साधन ना हो तो साधना में विघ्न ना पड़े। समय पर कोई भी साधन ना हो तो भी साधना में विघ्न ना पड़े। माइक नहीं है, मैं भाषण कैसे करूं, लाइट नहीं है, या कोई और भी साधन जिसके कारण साधना नहीं रुकनी चाहिए। साधन के आधार पर साधना नहीं, इस बात को विशेष विचार सागर मंथन करना है। साधन ना हो कोई बात नहीं, परंतु साधना तो होनी है। हमने तो मेहनत करनी है, हमने तो पुरुषार्थ करना ही है। अच्छा, ओम शांति।